दुनिया का सबसे क्रूर तानाशा किम जौंग्यून सोचिए जिसने पूरी जनता को अपनी पूरे देश की जनता को अपनी मुठी में दबा कर रखा है वो अपनी अर्धांगिनी के साथ किस तरह का व्यवार करता होगा? वो अपनी पतनी पर कितने जुल्म ढ़ाता होगा? जुल्म गुजारता होगा? जरा सोच कर देखिए, ना आप अपनी पसंद की फिल्म्स देख सकते हैं, ना आप इंटरनेट का इस्तमाल कर सकते हैं, आपका हेरस्टाइल भी वही तै करेंगे आपके चलने फिरने का तरीका वही तै करेंगे, कि यहां तक की आप क्या खाएंगे, वो भी वही तै करेंगे जो व्यक्ति लोगों का हेरस्टाइल तै करता है लोग कौन से फिल्म देखेंगे, वो तै करता है, आखिर वो अपनी पतनी के साथ कैसे रहता होगा सोच कर देखिए कि स्ताना शाने अपनी पतनी के लिए कैसे नियम कायदे बनाए होंगे सच जाना चाते हैं, तो बने रहिए इस वीडियो के अंतक, जो आपको चौका कर रख देगा किम जॉन उनकी खुबसूरत पतनी है, री सॉल जू, जिनको आपने बहुत सारे इविंट्स में किम जॉन उनके साथ देखा होगा इनके होटों की मुस्कान को देख कर आपको भी ऐसा लगता होगा, कि ये किम जॉनक के साथ बेहत खुश है लेकिन दोस्तों, असलियत इससे को सो दूर है ताना शाह ने अपनी ताना शाही दिखाने के लिए अपनी पतनी तक को भी नी बक्षा है एक ताना शाह की पतनी बनना कितना मुश्किल है, आज आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा किम जॉनक ने अपनी पतनी री सॉल जू के लिए भी काफी तरह की नियम, काईदे कानून बनाए है जिन में सबसे पहला नियम तो यही है कि वो मोबाईल इस्तमाल नहीं कर सकती भारत में जहां बच्चे बच्चे की जेब में मोबाईल है, वहाँ एक देश की रानी को मोबाईल चलाने की इजाज़त तक नहीं आपको उनके पास कभी किसी तरह का कोई मोबाइल नहीं दिखेगा और इसके अलावा ना ही इंटरनेट इस्तमाल करने की इजाज़त है सुबह उठने के बाद हर कोई सचता सवरता है लेकिन इसके लिए भी किम जॉंग ने अपनी पत्नी के लिए कड़े नियम बनाई है रीशॉल जू को सचने सवरने के लिए तीन लड़किया नियुक्त की गई है लेकिन मेकप कैसा होगा वो भी किम जॉंग उन तै करते हैं आपको कभी रीशॉल जू के चहरे पर मेकप की परते दिखाई नहीं देगी सक्त हिदायत है कि उनकी पत्नी का मेकप बिल्कुल सिंपल और सोबर होना चाहिए वहीं अगर थोड़ी सी भी गलती हुई तो उन तीन मेकप आर्टिस्ट में से दो रह जाएंगी या फिर एक भी नहीं बात करें कपडों की कपडों पर इस ताना शाने अपने लोगों के लिए ऐसे ऐसे नियम बनाए हैं जिने जानकर आप हैरान रह जाएंगे नौर्थ कोरिया में ये नियम है कि कोई भी लड़की टाइट जीन्स या ऐसे कपड़े नहीं पहन सकती जिससे उसकी बाड़ी का शेप, फिगर साफ साफ दिखाई दे बिल्कुल इसी तरह किम जॉन उनकी पतनी भी क्या पहने की किम जॉन उन ही तै करते हैं किम जॉन की पतनी को आप हमेशा जैकेट पहने वे देखेंगे या उनके शॉर्ट्स गुट्णों तक होता है या उससे भी नीचे असल में सब कुछ किम जॉन उन तै करते हैं कपड़ों को छोड़िए जूते भी किम जॉन की मर्जी के हिसाब से उनकी पतनी पहनती है किम जॉन उनकी पतनी को उची हील वाली सेंडल पहनने की इजाज़त नहीं किम अपनी हाइट को लेकर काफी चिंतित है क्योंकि कहीं उनकी पतनी उनसे जादा उची ना दिखाई दे उन्हें बहार जाने की इजाज़त नहीं है वो जब कभी भी बाहर जाती हैं तो किम जॉन उनके साथ ही बाहर जाती हैं उन्हें तभी बाहर निकाला जाता है जब या तो किम जॉन को कोई विदेश यात्रा करनी हूँ यब जी हाँ एक तानाशा का देश ऐसा ही होता है जहां पर तानाशा अपने देश में रहने वाले लोगों की पूरी जिन्दिकी को कंट्रोल करता है